हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। तो चलिए आज जो है CTET July 2024 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि EVS Pedagogy से रहेगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहाड़ों पर ग्लेशियर ग्लेशियर के तेज़ी से पिघलने का मुख्य कारण क्या है? तो पहाड़ों पर ग्लेशियर के तेज़ी से पिघलने का मुख्य कारण क्या है ये आपको बताना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, ये अर्थ हो गया आपका। इसके ऊपर एक क्या होता है, ग्रीन हाउस लेयर होता है। तो ग्रीन हाउस लेयर जो है ये क्या करता है, सूरज का प्रकाश जैसे आता है तो इसको आने तो देता है बट यहाँ से रिटर्न जाने नहीं देता है। तो सूरज का प्रकाश आता है और जाने नहीं देता है, जिसके कारण क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो टेम्परेचर बढ़ जाता है तो उसी को ग्रीन हाउस गैस बोला जाता है। तो इससे टेम्परेचर बढ़ गया पृथ्वी का, तो इसके कारण क्या होगा, बर्फ पिघलेगा आपका, और इससे क्या होगा, जलवायु परिवर्तन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जलवायु परिवर्तन। तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर जलवायु परिवर्तन रहेगा। अगर आपको ऑप्शन रहता है ए एंड बी बोथ, तो ए एंड बी बोथ हो जाता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट भी हो जाता, जलवायु परिवर्तन भी हो जाता। तो पहाड़ों पर ग्लेशियर के तेज़ी से पिघलने का मुख्य कारण क्या है, तो जैसे ग्रीन हाउस इफेक्ट से क्या होगा, जलवायु परिवर्तन हो जाएगा। तो जलवायु परिवर्तन यहाँ पे ज़्यादा सही आंसर लगेगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संबंधित है, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है ओजोन परत की रिक्तीकरण, मतलब क्षरण हो गया, रिक्त रिक्तीकरण का मतलब क्षरण होता है, तो ओजोन परत का क्षरण से। उसके बाद है जलवायु परिवर्तन, उसके बाद जैव विविधता, उसके बाद इनमें से कोई नहीं। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ये कब आया था, तो मॉन्ट्रियल प्रोटो प्रोटोकॉल आया था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में, ये याद रखिएगा, ये भी कभी कभी पूछता है। तो उसके बाद है ये किससे संबंधित है, ये जो है आपका ओजोन से संबंधित है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में बोला गया था कि सीएफसी गैस जो होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो एसी रेफ्रिजरेटर से निकलता है, तो उसको बहुत कम करने के लिए या मतलब उस पर बैन लगाया गया था सीएफसी पे। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित हो जाएगा, ओजोन परत के क्षरण से। तो ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है, ओजोन का होता है ओ थ्री, ये भी याद रखिएगा, कभी कभी ये भी पूछ देता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चेराव नृत्य किस राज्य से संबंधित है, तो चेराव नृत्य का संबंध किस राज्य से है ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है मणिपुर, दूसरा ऑप्शन है मेघालय, तीसरा ऑप्शन है मिजोरम और चौथा ऑप्शन है त्रिपुरा। तो चेराव नृत्य किस राज्य से संबंधित है ये आपको बताना है। तो चेराव नृत्य जो है मिजोरम से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मिजोरम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिट्टी, बांस और भूसे से बने घर को कहते हैं। तो मिट्टी, बांस और भूसे से जो घर बनता है उसको क्या बोला जाता है ये आपको बताना। पक्का घर, उसके बाद है कच्चा घर, उसके बाद स्लम, उसके बाद है बंगला। तो बांस, मिट्टी और भूसे से जो बनता है घर उसको कच्चा घर बोला जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कच्चा घर। और पक्का घर किससे बनेगा, ईंट सीमेंट से बनेगा, ईंट सीमेंट बालू से पक्का घर हो जाएगा, छत जो होता है। उसके बाद आपका एक वो क्वेश्चन पूछता है कि बांस पे कहाँ घर बनता है, तो बांस पे घर बनता है आपका असम में, ये भी याद रखिएगा, ये भी प्रीवियस PREVIOUS YEAR पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी नम त्वचा की सहायता से सांस लेता है? तो निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी नम त्वचा की सहायता से सांस लेता है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है केचुआ, दूसरा ऑप्शन है मछलियाँ, तीसरा ऑप्शन है गोरैया और चौथा ऑप्शन है ये बिल्ली। तो देखिए बिल्ली तो आपका नोजल कैविटी से होगा, ये तो होगा नहीं। गोरैया आपका नोजल कैविटी हो जाएगा। मछली क्या हो जाएगा, गिल्स हो जाएगा, जिसको गलफरा बोला जाता है, तो मछली गिल्स हो जाएगा। केचुआ जो है नम त्वचा से, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। केचुआ आपका लेगा नम त्वचा से, जो मिट्टी के अंदर रहेगा वही नम त्वचा से सहायता से सांस लेगा। और जैसे इसमें आपका एक एग्जांपल अगर मतलब यहाँ पे केचुआ नहीं रह के मेढक रहता तो मेढक भी सही आंसर हो जाता। मेढक भी मतलब नम त्वचा से लेता है जब वो मिट्टी के अंदर रहता है, काहे कि वो उभयचर है, पानी में भी रह सकता है, उसके बाद आपका जल में भी रह सकता है, उसके बाद मिट्टी पे भी रहता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कार्बोहाइड्रेट के स्रोतों की पहचान करें। तो कार्बोहाइड्रेट के स्रोत को बताना है कौन कौन आपका कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है। तो पहला ऑप्शन है सेलुलोज, दूसरा ऑप्शन है स्टार्च, तीसरा ऑप्शन है शर्करा और चौथा ऑप्शन है केला। तो कार्बोहाइड्रेट के स्रोत का पहचान करें तो इसमें कौन कौन कार्बोहाइड्रेट का स्रोत होगा ये आपको बताना है। तो कार्बोहाइड्रेट का स्रोत आपका ग्लूकोज भी हो जाएगा, सेलुलोज भी हो जाएगा, स्टार्च भी हो जाएगा, शर्करा भी हो जाएगा, केला भी हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा all of the above, option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वर्षा के कारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो निम्नलिखित में से कौन सा वर्षा के कारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है इवेपोराइजेशन, वाष्पोत्सर्जन, उसके बाद है कंडेंसेशन, संक्षेपण या संघनन इसको बोला जाता है, संघनन, उसके बाद है वाष्पोत्सर्जन एवं संघनन दोनों, उसके बाद है फिल्टराइजेशन। तो जैसे आपका सरफेस पे क्या होता है, वाटर होता है, वाटर मॉलिक्यूल्स, तो इसको इवेपोरेट करके ऊपर जाता है, तो ऊपर जाके क्या बनता है, बादल बनेगा। तो बादल बनेगा तो यही आपका क्या होगा, जब तक वो मतलब संघनन नहीं होगा तब तक व्हाइट बादल रहेगा आपका, वाष्प का बूंद रहेगा, संघनन होके वो ब्लैक बादल हो जाएगा। तो ब्लैक बादल हो जाएगा, यही आपको फिर बारिश के रूप में नीचे आएगा। तो इसमें क्या प्रोसेस हुआ, पहले तो आपको वाष्पोत्सर्जन हुआ, उसके बाद फिर संघनन हुआ, तब जाके आपका बारिश हुआ। तो इसमें महत्वपूर्ण भूमिका क्या हो जाएगा, कंडेंसे मतलब इवेपोराइजेशन एंड कंडेंसेशन, वाष्पोत्सर्जन एंड संघनन दोनों हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संघनन एवं वाष्पोत्सर्जन दोनों। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा उत्पादक देश है? तो सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा कहाँ पे उत्पादक होता, उत्पादन होता है ये आपको बताना। तो पहला ऑप्शन आपका जापान है, दूसरा ऑप्शन यूएसए संयुक्त राष्ट्र अमेरिका है, तीसरा ऑप्शन चीन है और चौथा ऑप्शन इंडिया है। तो इसमें राइट आंसर कमेंट करना है आपको कि इसमें राइट आंसर कौन सा होगा कि मतलब निम्न में से कौन सा देश सबसे बड़ा सौर ऊर्जा उत्पादक देश है। तो सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा कहाँ उत्पादन होता है? तो सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा उत्पादन जो होता है ये होता है आपका चीन में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चाइना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में सबसे बड़ा सौर ऊर्जा उत्पादक है? तो अब भारत के बारे में पूछ रहा है कि भारत में कौन सा राज्य है जो सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो भारत में कौन सा राज्य हो जाएगा? आपका पहला ऑप्शन है मध्य प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है महाराष्ट्र, तीसरा ऑप्शन है हरियाणा और चौथा ऑप्शन है राजस्थान। तो सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा उत्पादन आपका भारत में कौन सा राज्य करता है ये बताना है। तो भारत में सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा जो है उत्पादन करता है आपका राजस्थान, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। क्या है कि यहाँ पे मरुस्थल भूमि बहुत ज़्यादा है, तो उस एरिया में मतलब सोलर प्लांट लगाया गया है और सोलर गार्डन भी बोला जाता है उसको, तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे सोलर प्लांट लगा हुआ, जिसके कारण सबसे ज़्यादा उत्पादन आपका कौन सा राज्य करेगा? राजस्थान करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है, तो क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है जलवायु परिवर्तन, दूसरा ऑप्शन है जैव विविधता, तीसरा ऑप्शन है ओजोन रिक्तीकरण और चौथा ऑप्शन है महिला सशक्तिकरण। तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो क्योटो प्रोटोकॉल आया कब था ये बताइएगा। तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है आपका आया था उन्नीस सौ संतानवे में। तो इसका उन्नीस सौ संतानवे ये भी याद रखिएगा, कभी-कभी पूछता है कि क्योटो प्रोटोकॉल कब आया था, तो उन्नीस सौ संतानवे में आया था। और ये किससे रिलेटेड है? ये आपका जलवायु प्रदूषण से है, तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, तो ये भी याद रखिएगा। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो जलवायु परिवर्तन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मार्बल कैंसर की घटना किसके कारण होती है? तो मार्बल कैंसर की घटना किसके कारण होती है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है कालिक कण स्पोर्ट पार्टिकल्स, दूसरा ऑप्शन है कोहरा फॉग, तीसरा ऑप्शन है सीएफसी कार्बन क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है सीएफसी, उसके बाद है एसिड रेन। तो मार्बल कैंसर की घटना किसके कारण होती है ये आपको बताना है। तो मार्बल कैंसर की घटना जो होता है अम्ल वर्षा के कारण होता है, याद रखिएगा, पिछला बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो मार्बल कैंसर किसके कारण होगा? एसिड रेन यानी कि अम्ल वर्षा के कारण। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन उबलना और वाष्पीकरण में अंतर है। उबलना और वाष्पीकरण में क्या अंतर है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है आपका जल की अवस्था बदल जाती है जबकि वाष्पीकरण में नहीं, तो ये तो गलत हो जाएगा। उसके बाद है कथन में द्रव से वाष्प में परिवर्तन देखा जा सकता है, द्रव से वाष्प में परिवर्तन देखा जा सकता है जबकि वाष्पीकरण देखा नहीं जा सकता है, ये भी आपका गलत हो जाएगा, ये भी अंतर नहीं हुआ। उसके बाद है वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि कथन दो नहीं, जबकि यहाँ पे क्वथनांक होगा।
क्वथनांक नहीं, तो क्वथनांक नहीं, यही आपका सही हो जाएगा कि क्वथनांक को मतलब कितना, क्वथनांक जैसे वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। तो लेकिन ये जो है आपका वाष्पीकरण कब हो जाएगा, वो वाष्पीकरण नॉर्मली आप धूप में रखिएगा तो चालीस पैंतालीस डिग्री या तीस डिग्री पे भी रखल रहेगा तो वहाँ पे भी आपका वाष्पीकरण देखा जा सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, यही अंतर हो जाएगा ऑप्शन सी। उसके बाद है कथन से द्रव का आयतन कम हो जाता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। तो स्टेटमेंट थ्री जो है ये आपका सही हो जाएगा। इसमें आगे में संघनन या क्वथनांक, क्वथनांक नहीं लिखा हुआ था बॉइलिंग पॉइंट, तो वो देख लीजिएगा, इंग्लिश वाला में सही लिखा हुआ है। वायुमंडल में ऑक्सीजन के दो रूप कौन कौन है ये आपको बताना है। तो वायुमंडल में ऑक्सीजन के दो रूप कौन कौन है, तो इसमें पहला ऑप्शन है आपका पानी और ओजोन, दूसरा ऑप्शन है पानी और ऑक्सीजन, तीसरा ऑप्शन है ऑक्सीजन और ओजोन और ऑक्सीजन, और चौथा ऑप्शन है पानी और कार्बन डाइऑक्साइड। तो वायुमंडल में ऑक्सीजन के दो रूप कौन कौन है ये आपको बताना है। तो ओजोन का सूत्र क्या होता है, ओ थ्री होता है। उसके बाद ऑक्सीजन का क्या सूत्र होता है, ओ टू होता है। तो यही आपका ओजोन और ऑक्सीजन हो जाएगा राइट आंसर इसका, ओजोन और ऑक्सीजन इसका राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल में ऑक्सीजन का दो रूप कौन कौन से है हमें, ओजोन का फार्मूला क्या होता है, ओ थ्री, ऑक्सीजन का ओ टू होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे विश्व का प्राकृतिक चिड़ियाघर कहा जाता है? तो विश्व का प्राकृतिक चिड़ियाघर किसे कहा जाता है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है सवाना, दूसरा ऑप्शन है केटरबरी, तीसरा ऑप्शन है कंपास, दूसरा ऑप्शन है सेलवास। तो निम्नलिखित में से किसे विश्व का प्राकृतिक चिड़ियाघर कहा जाता है? तो ये आपका कहा जाता है सवाना को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सवाना, याद रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हर साल महान हॉर्नबिल उत्सव मनाता है? तो महान हॉर्नबिल उत्सव कौन सा राज्य मनाता है ये आपको बताना। तो पहला ऑप्शन है आपका नागालैंड, दूसरा ऑप्शन है असम, तीसरा ऑप्शन है मध्य प्रदेश और चौथा ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश। तो निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हर साल महान हॉर्नबिल उत्सव मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है नागालैंड में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नागालैंड, और वहाँ पे त्योहारों का त्यौहार हॉर्नबिल को बोला जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। इसका राइट आंसर आपका नागालैंड हो गया, ऑप्शन ए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे पारिस्थितिकी आतंकवादी कहा जाता है? तो पारिस्थितिकी आतंकवादी किसे कहा जाता है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है ऑर्किड, दूसरा ऑप्शन है आइकोर्निया, आइकोर्निया को जलकुंभी भी बोलते हैं, तो आइकोर्निया को क्या बोलते हैं, जलकुंभी। उसके बाद है लेंटाना, उसके बाद है यूकेलिप्टस। तो निम्नलिखित में से किसे पारिस्थितिकी आतंकवादी कहा जाता है? तो पारिस्थितिकी आतंकवादी कहने का मतलब कि ये पेड़ जहाँ पे लगेगा वहाँ के अगल बगल के पेड़ को मतलब अथी नहीं मिलेगा, भोजन पानी या पा, पानी का उपलब्धता नहीं होगा, तो जिसके कारण वहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको पारिस्थितिकी आतंकवादी बोला जाता है। तो ये हो जाएगा आपका यूकेलिप्टस, जिसको देहाती भाषा सफ़ेदा बोला जाता है। तो यूकेलिप्टस का आपको चलिए फिगर दिखा देते हैं आगे।
तो यही पेड़ है यूकेलिप्टस का, आप लोग देखे होंगे गांव में भी होता है, इसको सफ़ेदा बोला जाता है अपना गांव के बोलचाल के भाषा में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है, तो एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद है गिर राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो सबसे पुराना जब मतलब पूछेगा कि सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था, तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान था, ये याद रखिएगा। तो एक सींग वाला गेंडा जो है, एक सींग वाला गेंडा आपका काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। तो ऑप्शन बी याद रखिएगा कि एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाएगा, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वन की देखभाल और साझा नीति लागू होती है, तो वन की देखभाल और साझा नीति कौन लागू करता है ये आपको बताना है। तो पहला है जनजातीय लोग, उसके बाद है वन समुदाय, उसके बाद है ग्रामीण, और चौथा ऑप्शन है J F M C F M C S. तो J F M C S का फुल फॉर्म होता है ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट कमेटी। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा J F M C S, joint forest management committee जो है वन का देखभाल की नीति का लागू होती है। तो इसका क्या हो जाएगा, वन की देखभाल और साझा का नीति लागू होती है, तो ये किसके द्वारा लागू होता है, J F M C S, joint forest management committee के द्वारा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। असम से जुड़ी कौन सी खास बात, तो असम से जुड़ी कौन सी खास बात, वहाँ पे मतलब कौन सा खास चीज़ होता है जो ऑप्शन में आपको दिया हुआ। तो पहला ऑप्शन है सिल्क, दूसरा ऑप्शन है कढ़ाई, तीसरा ऑप्शन है मधुबनी चित्रकला, उसके बाद है शॉल। तो आपका जो असम से जुड़ा होगा, असम से जुड़ी खास बात आपका रेशम हो जाएगा, वहाँ पे रेशम का उत्पादन होता है। उसके बाद मधुबनी पेंटिंग जो है, मधुबनी पेंटिंग आपका कहाँ है, बिहार से है, ये याद रखिएगा। और बिहार में क्या मधुबनी एक जिला है, मधुबनी एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे मधुबनी पेंटिंग होता है। तो ये भी याद रखिएगा, ये इससे भी मधुबनी पेंटिंग से भी क्वेश्चन पूछता है कि किस स्टेट में मतलब है, तो मधुबनी पेंटिंग कहाँ आपका बिहार हो जाएगा। और बिहार में किस जिला पूछता है तो बिहार में मधुबनी जिला हो जाएगा, वहाँ से है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वायु प्रदूषण के लिए निम्न में से कौन सा प्रबंधन विकल्प है? तो पहला ऑप्शन है विनियम और मानक, दूसरा ऑप्शन है परिवहन योजना, उसके बाद है ईंधन के रूप में सीएनजी का उपयोग करना। तो सीएनजी में जो है आपका कंप्रेस्ड पेट्रोलियम गैस होता है, और चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। तो वायु प्रदूषण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रबंधन विकल्प है? तो वायु प्रदूषण को कम करने के लिए कौन सा प्रबंधन विकल्प ये आपको पूछा जा रहा है। तो विनियम एवं मानक ये भी सही है। उसके बाद परिवहन योजना, परिवहन योजना में भी मान के चलिए ज़्यादा लोग जो है चलाता है कार तो उसको रोक करके वहाँ पे मतलब एक बड़ा सा बस दे देना चाहिए, तो वहाँ भी आपका प्रदूषण कम होगा। उसके बाद है ईंधन के रूप में सीएनजी, तो ईंधन के रूप में सीएनजी भी यूज करेंगे तो प्रदूषण नहीं के बराबर होगा। तो उसके बाद है ऑल ऑफ द एबव, तो इसका ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा, क्या कि सभी आपका प्रदूषण प्रबंधन के लिए कार्य करता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं किसके द्वारा प्रदान की जाती है, ये आपको बताना है। तो मनुष्य की मूलभूत आवश्यकता किसके द्वारा प्रदान की जाती है? तो पहला ऑप्शन है औद्योगिकरण, दूसरा ऑप्शन है कृषि, तीसरा ऑप्शन है प्रकृति और चौथा ऑप्शन है शहरीकरण। तो मनुष्य की मूलभूत आवश्यकता जो है आपका प्रकृति के द्वारा पूरा किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेचर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कौन भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है? तो भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान ये आपसे पूछ रहा है। तो पहला ऑप्शन है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद है साउथ बटन राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और उसके बाद है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। तो भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान जो है साउथ बटन राष्ट्रीय उद्यान है और ये कहाँ पे है? अंडमान निकोबार में। तो ये आप याद रखिएगा, सबसे छोटा जो पूछेगा राष्ट्रीय उद्यान तो ये आपका हो जाएगा दक्षिण बटन राष्ट्रीय उद्यान, साउथ बटन नेशनल पार्क। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस मूल रूप से पूरी तरह से मानव जनित है? तो पहला ऑप्शन है जल वाष्प, उसके बाद है क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी, उसके बाद है कार्बन डाइऑक्साइड और उसके बाद है मीथेन। तो इसमें मानव जनित कौन सा मतलब है आपका ग्रीन हाउस गैस, तो ये आपसे पूछ रहा है। तो सीएफसी बेसिकली इसका राइट आंसर सीएफसी हो जाएगा कि काहे कि मानव जनित तो ये आपका एसी और रेफ्रिजरेटर से निकलता है, तो यही मानव जनित हो जाएगा। बाकी तो जल वाष्प तो ऐसे नेचुरल है, कार्बन डाइऑक्साइड भी नेचुरल है, मीथेन भी नेचुरल हो जाए, तो आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पश्मीना एक है, पश्मीना क्या है ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो पहला ऑप्शन है रेशम, दूसरा ऑप्शन है कपास, तीसरा ऑप्शन है ऊन और चौथा ऑप्शन है नायलॉन। तो पश्मीना क्या है? पश्मीना जो है, पश्मीना एक प्रकार का ऊन है, तो इसका राइट आंसर आपका ऊन हो जाएगा। और ये पश्मीना बकरी से निकाला जाता है और ये पहाड़ी बकरी होता है बेसिकली। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शोर की तीव्रता को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग करते हैं? तो शोर की तीव्रता को मापने के लिए किस इकाई का प्रयोग करते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। तो पहला ऑप्शन है डेसिबल, दूसरा ऑप्शन है फोन, तीसरा ऑप्शन है हर्ट्ज और चौथा ऑप्शन है वाट्स मीटर। तो शोर की तीव्रता को मापने के लिए किस चीज़ का उपयोग करते हैं ये आपको बताना है। तो शोर की जो है आवाज़ का तीव्रता को मापने के लिए जो है इकाई है डेसिबल, तो ये हो जाएगा आपका डेसिबल राइट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं है? तो पहला ऑप्शन है उत्तक संवर्धन, दूसरा ऑप्शन है हर्बेरियम, तीसरा ऑप्शन है एक्वेरियम और चौथा ऑप्शन है वन। तो निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं है? तो मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण जो है ये आपका हो जाएगा फॉरेस्ट। बाकी जो है ये सब आपका मानवीय निर्मित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फॉरेस्ट। और ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। किसका कितना सही हो रहा है वो कमेंट करके आप बता सकते हैं कि आपका कितना सही हो रहा है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा।